तो दोस्तों Team India क्यों हारती है हर साल t20 world cup 2007 से लेकर 2022 तक Team India ने क्यों वर्ल्ड कप हारा, सभी रीजंस आपको बताने वाला हूँ। हर सीजन में Team India क्यों हारी, सबसे पहले हम दोस्तों बात करते हैं 2007 की। ये सबसे बढ़िया सीजन था। t20 world cup 2007 को हमने जीता था। इस सीजन जो है दोस्तों Team India जीती थी। इसका सबसे बड़ा रीजन ये था दोस्तों, हर एक मैच में हर एक बैट्समैन हर एक बॉलर चल जाता था, कोई ना कोई अच्छा फॉर्म एक मैच में दिखाई देता था। इस सीजन में दोस्तों हर एक बैट्समैन हर एक बॉलर चला, हर एक मैच में उन्होंने जो है बहुत बढ़िया फॉर्म दिखाया। लेकिन दूसरी बात तो सबसे बड़ी ये रही, जब दोस्तों आपको दुश्मन कमजोर समझेगा तब दोस्तों आप जरूर जीतते हैं, और ऐसा ही हुआ। Team India को जो है सबसे पहले तो कमजोर समझ लिया था सभी टीमों ने जब t20 world cup 2007 शुरू हुआ था, क्योंकि दोस्तों Team India के पास सभी दोस्तों यंगस्टर खिलाड़ी थे, ऐसे दो तीन ही खिलाड़ी थे जिनके दोस्तों बड़े नाम थे, गौतम गंभीर, साथ ही साथ दोस्तों मेरे हिसाब से सहवाग, और दोस्तों ज्यादा बड़े नाम नहीं थे जिसकी वजह से टीमों ने इनको जो है बहुत ज्यादा कमजोर समझ लिया था। लेकिन दोस्तों हर मैच में जो है टीम का एक खिलाड़ी खेल लेता है तो मेरे हिसाब से आप जीत सकते हैं। Team India ने बहुत बढ़िया फॉर्म दिखाया दोस्तों, एक ग्रुप से लेकर दूसरे ग्रुप के लिए क्वालिफाई हुए और दोस्तों टेबल टॉपर्स रहे। और साथ ही साथ दोस्तों उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के साथ सेमीफाइनल खेला और जिसमें जो है ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया। ऑस्ट्रेलिया को हराने के बाद दोस्तों अब ऐसा लग रहा था कि team India T20 world cup जीतेगी, लेकिन इसके चांसेस तब कम हुए जब दोस्तों t20 world cup 2007 के फाइनल में पाकिस्तान जैसी टीम सामने थी जिनके पास सबसे बढ़िया बैट्समैन थे और सबसे बढ़िया बॉलर थे। इन्होंने भी सेमीफाइनल जीत के यहाँ तक का सफर तय किया था और जिसकी वजह से ऐसा लग रहा था ये फाइनल बड़ा हो सकता है, और वैसे ही हुआ, ये फाइनल बहुत बढ़िया हुआ। थ्रिलर मैच में जो है Team India ने t20 world cup 2007 जीत लिया। एक वक्त ऐसा था जब Team India जो है इस मैच को हार सकती थी, लेकिन दोस्तों t20 world cup 2007 में जैसे बॉलर्स ने अपना फॉर्म दिखाया Team India के लिए, ऐसा मुझे नहीं लगता कि किसी भी t20 world cup में जो है Team India के बॉलर फॉर्म दिखा सके, और जिसकी वजह से t20 world cup 2007 हम जीत गए। और मेरे हिसाब से इस सीजन जो है सबसे बढ़िया अगर किसी ने रन्स बनाए तो वो थे गौतम गंभीर। गौतम गंभीर ने ही फाइनल में भी बहुत बढ़िया फॉर्म दिखाया और जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि सबसे बढ़िया अगर खिलाड़ी 2007 के रहे तो वो यही रहे। अब दोस्तों इसके बाद जो है 2009 और 10 में t20 world cup खेला गया, 2012 में भी t20 world cup खेला गया, लेकिन दोस्तों same story, team India semifinal के लिए भी क्वालिफाई नहीं हो सके। तीनों सीजन में जो है Team India अगर हारी तो उसका सबसे बड़ा रीजन ये था कि हमारे पास जो है बेस्ट टी ट्वेंटी बैट्समैन या दोस्तों बेस्ट टी ट्वेंटी बॉलर नहीं थे। 2009 की बात करें दोस्तों, दोस्तों ग्रुप ए से उन्होंने जो है क्वालिफाई किया। दोस्तों लास्ट ग्रुप जो होता है जहां सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई होना होता है वहां दोस्तों ये हार गए और जिसमें इन्होंने सभी मैचेस हारे। और दोस्तों इसी के साथ जो है t20 world cup 2009 हम हार गए, सेमीफाइनल्स के लिए भी हम क्वालिफाई नहीं हो सके। 2010 की बात करूं तो दोस्तों सेम स्टोरी, जैसे Team India ने 2009 में फॉर्म दिखाया ऐसा ही 2010 में भी रहा। एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में तो हम क्वालिफाई हो गए, लेकिन दोस्तों सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई नहीं हो सके। जब दोस्तों सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई होना था, Team India सभी मैचेस हार गई, Team India बाहर हो गई। लेकिन दोस्तों इन सीजन्स में जो है सबसे खराब फॉर्म रहा वो बैट्समैन और बॉलर का था। इसके बाद दोस्तों 2012 का ये T20 world cup दोस्तों श्रीलंका में खेला गया। श्रीलंका ने तो अच्छा फॉर्म दिखाया, लेकिन Team India फॉर्म नहीं दिखा सकी। और जैसे कि मैंने कहा 2009 और 10 में हम इसी के वजह से हारे थे क्योंकि दोस्तों हमारे पास टी ट्वेंटी एक बेस्ट टीम नहीं थी। और अगर इसका एग्जाम्पल चाहिए तो वो है दोस्तों 2011 का वर्ल्ड कप हम जीत गए थे, क्योंकि हमारे पास जो है वनडे में अच्छा फॉर्म दिखाने वाले खिलाड़ी बहुत बढ़िया थे और जिसकी वजह से हम वो वर्ल्ड कप जीत गए थे, लेकिन t20 world cup नहीं जीत सके थे। लेकिन दोस्तों इस सीजन टी ट्वेंटी टीम अच्छी लग रही थी और 2012 में ऐसा लग रहा था कि Team India जो है जीतेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात ये रही दोस्तों, पहले ग्रुप से दोस्तों लास्ट ग्रुप होता है उसके लिए क्वालिफाई किया, लेकिन कुछ नहीं हो सका क्योंकि दोस्तों हमने जो है दो या तीन मैचेस जीते, लेकिन दोस्तों वो भी इतने बढ़िया नहीं थे और जिसकी वजह से सिर्फ एक मैच हारने की वजह से हम ये t20 world cup हार गए 2014। और दोस्तों साथ ही साथ Team India ने सभी मैचेस जो है जीत लिए थे। ग्रुप स्टेज में दोस्तों सभी मैचेस Team India ने जीत लिए थे। सबसे बड़ी बात तो यह थी कि सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका जैसी टीम को हमने हराया था और दोस्तों बांग्लादेश में ये t20 world cup खेला जा रहा था, सभी मैचेस जीते और साथ ही साथ दोस्तों फाइनल में गए। लेकिन दोस्तों सेम स्टोरी, फाइनल में जाके हम हार गए। सबसे बड़ा रीज़न ये रहा कि हमारी बैटिंग नहीं चल सकी। इस सीजन में हम हारे दोस्तों, इसका सबसे बड़ा रीज़न ये रहा हमारे पास कॉन्फिडेंस लेवल जो है फाइनल में नहीं था। और रीज़न भी क्या हो सकता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जब आप सभी मैचेस ग्रुप स्टेजेस के जीत के आते हैं और अगर आप फाइनल में हारते हैं तो यही रीजन हो सकता है। फाइनल में कोई बैट्समैन नहीं चला, सिर्फ दोस्तों virat kohli ने रन्स बनाए और वो भी कम स्ट्राइक रेट के साथ। उन्होंने जो है टीम के लिए थोड़े से रन्स बनाए, लेकिन दोस्तों बॉलर्स ने अच्छा काम नहीं किया और श्रीलंका ये t20 world cup जीत गई। इसके बाद दोस्तों आता है 2016, सबसे बड़ा मौका, क्योंकि दोस्तों Team India जो है खुद के ग्राउंड्स पे खेल रही थी, दोस्तों होम इंडिया का था। अब दोस्तों यहाँ ऐसा लग रहा था कि t20 world cup में हम जरूर जीतेंगे, क्योंकि दोस्तों t20 world cup में जो है कोई भी टीम खुद के देश में t20 world cup होता है तो हारती नहीं है। लेकिन दोस्तों Team India ने इस साल भी ऐसा ही किया, ग्रुप स्टेजेस में जो है चार में से तीन मैचेस जीते और सेमीफाइनल्स में दोस्तों सामने आई वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज ने ऐसा फॉर्म दिखाया दोस्तों जिसके वजह से Team India जो है हार गई। अब इस सीजन हारने का सबसे बड़ा रीजन जो था वो था बॉलिंग। Team India के पास ऐसी बॉलिंग ही नहीं थी जिसकी वजह से Team India जीत सके। एग्जाम्पल चाहिए, एग्जाम्पल दे देता हूँ, virat kohli की बॉलिंग। virat kohli की बॉलिंग पे ही Team India ने यह मैच हारा था और जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल और कोई नहीं हो सकता। सिक्स बॉलर्स नहीं थे जिसकी वजह से Team India यह मैच हार गई और Team India के बॉलर्स कुछ भी फॉर्म नहीं दिखा सके। बॉलर्स ने इतने रन खाए कि Team India हार गई और इसका सबसे बड़ा रीजन रहा बॉलिंग। इस सीजन बॉलिंग नहीं चली, मतलब चली लेकिन इतनी अच्छी नहीं चली जो t20 world cup जिता सके और दोस्तों इंडिया में ही हम हार गए। और दोस्तों इसके बाद आता है 2021 का वर्ल्ड कप। दोस्तों अगर आप ये वर्ल्ड कप भूल जाए तो वही अच्छा होगा, क्योंकि दोस्तों इस t20 world cup में Team India का ऐसा फॉर्म रहा जो किसी भी वर्ल्ड कप में मेरे हिसाब से तो नहीं रहा। इसका सबसे बड़ा रीजन ये रहा दोस्तों, बीसीसीआई में जो है बहुत ज्यादा खराब बातें चल रही थी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले, और दोस्तों स्क्वाड सिलेक्शन भी अच्छा नहीं हुआ था। साथ ही साथ दोस्तों मेरे हिसाब से जो है इतनी ज्यादा खराब बातें जो है चल रही थी Team India के बाहर। और इसी साल जो है दोस्तों जिस टीम को हम हर साल हराते हैं यानी कि पाकिस्तान, इस टीम से भी हम 2021 में हार गए। दोस्तों इस t20world cup के बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा। इस t20world cup हारने का जो सबसे बड़ा रीज़न रहा दोस्तों वो था मेरे हिसाब से बाहर ख़राब बातें होना। बीसीसीआई में बहुत ज़्यादा ख़राब बातें हो रही थी और सबसे बड़ी बात तो ये थी दोस्तों कि हमने जो है बहुत बढ़िया फॉर्म नहीं दिखाया, इसके वजह से हम हार गए। इसके बाद दोस्तों 2022 का वर्ल्ड कप आया, जहां एक बार फिर वही स्टोरी, हम हार गए। और दोस्तों इसका सबसे बड़ा रीज़न ये रहा कि Team India में जो है बहुत बढ़िया बॉलर्स नहीं थे। एग्जाम्पल चाहिए, एग्जाम्पल दे देता हूं मैं आपको। 2022 semifinal Team India versus England, इस मैच में जो है Team India ने एक भी विकेट नहीं ली और जिसकी वजह से हम ये मैच हार गए। और दोस्तों ये मैच हारने का दूसरा रीजन, इस वर्ल्ड कप में दोस्तों बुमराह नहीं थे, जडेजा नहीं थे, जिनका फॉर्म इस साल सबसे बढ़िया रहा था। लेकिन दोस्तों इन दोनों के न होने की वजह से जो है Team India हारी। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये रही, जब जब सेमीफाइनल होता है तब तब Team India वर्ल्ड कप हार जाती है। और मेरे हिसाब से जो है अगर मैं एक सच बात बोलूँ ना दोस्तों तो ये बात आपको गलत लगेगी, लेकिन दोस्तों सच यही है। अगर दोस्तों Team India के पास virat kohli, rohit sharma और बुमराह, अगर ये तीन खिलाड़ी नहीं होते ना तो Team India आज मेरे हिसाब से श्रीलंका या बांग्लादेश जैसी टीम हो गया होता। ये सच है दोस्तों, और अगर आपको गलत लगता है तो आप सोच के देखिएगा ज़रूर। और दोस्तों अब 2024 का t20world cup है। मैं तो दोस्तों हर साल की तरह इस साल भी t20world cup 2024 में Team India का साथ दूंगा। अब सवाल आपके लिए है, क्या आप साथ देंगे?